नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News पर 7 दिसंबर शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान हाईकोर्ट ने करीब साढ़े नौ महीने पहले भर्ती में नियुक्तियाँ देने पर रोक लगा दी थी, लेकिन शुक्रवार को मामले की फाइनल सुनवाई करते हुए जस्टिस समीर जैन की अदालत ने इस रोक को हटाते हुए भर्ती को चुनौती देने वाली सभी याचिकाओं को खारिज कर दिया। अपने फैसले में कोर्ट ने माना कि सरकार नियमों के तहत ही भर्ती प्रक्रिया कर रही है। अदालत ने 23 फरवरी 2024 को भर्ती में नियुक्तियाँ देने पर रोक लगा दी थी। राज्य सरकार की ओर से पैरवी करते हुए अतिरिक्त महाधिवक्ता बसंत सिंह छापा ने अदालत को बताया कि भर्ती में लिखित परीक्षा के लिए पदों के मुकाबले पंद्रह गुना ऐसे अभ्यर्थियों को बुलाया गया था जिन्होंने स्नातक स्तर की समान पात्रता परीक्षा पास की है। लेकिन याचिकाकर्ताओं ने यह कहते हुए भर्ती को चुनौती दी कि समान पात्रता परीक्षा में 18 से 40 साल तक के अभ्यर्थियों ने हिस्सा लिया था। वहीं इस भर्ती परीक्षा की न्यूनतम आयु सीमा ही 21 वर्ष है। ऐसे में सरकार अपात्र लोगों को भर्ती में शामिल कर रही है। राजस्थान के ऊर्जा मंत्री हीरालाल नागर और बामनवास विधायक इंदिरा मीना के बीच जमकर तू तू मैं मैं हुई। सवाई माधोपुर जिला परिषद सभागार ने दोनों के बीच बिजली व्यवस्थाओं को लेकर जमकर हॉट टॉक हुई। विधायक जितेंद्र गोठवाल भी इस हॉट टॉक से अछूते नहीं रहे। मंत्री के बचाव में जब विधायक जितेंद्र गोठवाल उतरे तो इंदिरा मीना विधायक जितेंद्र गोठवाल से भी भिड़ गई। ऊर्जा मंत्री हीरालाल नागर आज सवाई माधोपुर जिले के दौरे पर थे, जहाँ ऊर्जा मंत्री हीरालाल नागर ने मुख्यालय स्थित जिला परिषद सभागार में बिजली विभाग के अधिकारियों की बैठक ली और विभाग के कार्यों की समीक्षा की। जयपुर के सीतापुरा स्थित जेईसीसी कॉलेज परिसर में 9 दिसंबर को राइजिंग राजस्थान इन्वेस्टमेंट समिट का आयोजन होगा। प्रधानमंत्री के जयपुर दौरे और समिट की सुरक्षा को लेकर जेईसीसी परिसर को छावनी में बदला गया है। पुलिस प्रशासन की ओर से पूरे जयपुर शहर में चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। समिट के दौरान सुरक्षा का जिम्मा 11 आईपीएस अफसरों सहित करीब 4000 पुलिसकर्मियां संभालेंगे। एडिशनल कमिश्नर रामेश्वर सिंह ने बताया, जेईसीसी कॉलेज परिसर में 9 दिसंबर को राइजिंग राजस्थान इन्वेस्टमेंट समिट का आयोजन होगा। समिट का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। वहीं इसमें देश विदेश से कई मेहमान और उद्योगपति भी समिट में शामिल होंगे। प्रधानमंत्री के जयपुर दौरे और समिट की सुरक्षा को लेकर चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। प्रियंका गांधी वाड्रा शुक्रवार शाम सड़क मार्ग से रणथंभौर पहुँची है। वहाँ यहाँ 8 दिसंबर तक रणथंभौर में रहेगी। प्रियंका गांधी वाड्रा के होटल पहुँचने पर उनका होटल प्रबंधन की ओर से स्वागत किया गया। जानकारी के अनुसार प्रियंका गांधी वाड्रा आज सुबह की पारी में रणथंभौर में टाइगर सफारी करेगी। इससे पहले पिछले माह कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपने परिवार के साथ रणथंभौर में टाइगर सफारी की थी। जोन नंबर तीन में उन्होंने बाघिन एरोहेड और उसके तीन शावकों की साइटिंग की थी। उन्होंने करीब 25 मिनट तक बाघिन और उसके शावकों को अटकेलियाँ करते हुए देखा। इस दौरान प्रियंका के बेटे ने अपने कैमरे में इस नज़ारे की तस्वीरें कैद की थी।
कोर्ट का आदेश न मानना कई अफसरों को भारी पड़ गया है। राजस्थान में भरतपुर के अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायालय ने एक अध्यापक को छियासी लाख रुपए का भुगतान नहीं करने पर जिला परिषद के भवन के साथ जिला कलेक्टर और विकास अधिकारियों की गाड़ियाँ कुर्क करने के शुक्रवार को आदेश दिए। कोर्ट के आदेश पर जिला परिषद के भवन पर कुर्की का नोटिस तो चस्पा कर दिया गया है, पर कलेक्टर और विकास अधिकारी अपने कार्यालय में नहीं मिले तो उनकी गाड़ियों पर नोटिस चस्पा नहीं किया जा सका। पूरा मामला यह है कि वर्ष 2018 में अध्यापक महेश कुमार के पक्ष में फैसला सुनाते हुए भरतपुर के अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायालय संख्या एक ने छियासी लाख रुपए का भुगतान करने के आदेश शिक्षा विभाग को दिए थे। इसके खिलाफ शिक्षा विभाग ने वर्ष 2022 में राजस्थान उच्च न्यायालय में याचिका दायर की। वहाँ से याचिका खारिज होने के बाद उच्चतम न्यायालय में याचिका दायर की गई। उच्चतम न्यायालय ने राजस्थान उच्च न्यायालय के निर्णय को बरकरार रखते हुए तीन महीने में महेश वर्मा को सभी लाभ परिलाभ देने के आदेश दिए। अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी शुक्रवार को जोधपुर पहुँचे। वे एयरपोर्ट से सीधे उम्मेद भवन पैलेस पहुँचे। अडानी अपने भाई राजेश के जन्मदिन के आयोजन में शरीक होने जोधपुर आए हैं। बता दें कि राजेश अडानी अपना जन्मदिन उम्मेद भवन पैलेस में मना रहे हैं। अडानी का पूरा परिवार जोधपुर पहुँचा है। शुक्रवार को वेलकम डिनर के साथ आयोजन हुआ। आज शनिवार को जन्मदिन का मुख्य आयोजन होगा। इसमें गायक शंकर महादेवन प्रस्तुति देंगे। आयोजन में शरीक होने म्यूजिशियन व सिंगर शंकर महादेवन कल जोधपुर आएँगे। उपचुनावों के परिणाम के बाद राजस्थान की राजनीति में एसआई भर्ती परीक्षा सहित कई मुद्दों को लेकर घमासान मचा हुआ है। कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा लगातार इस मुद्दे पर अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं। इस कड़ी में शुक्रवार को उन्होंने जयपुर में प्रेस वार्ता कर राजस्थान पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए। इस दौरान किरोड़ी लाल मीणा ने कहा कि सरकार मेरी है तो क्या मैं अन्याय सहन कर लूँगा। दरअसल किरोड़ी लाल मीणा ने बीते मंगलवार की रात उप निरीक्षक परीक्षा रद्द करवाने की मांग कर रहे छात्र छात्राओं को रोकने करने के लिए पुलिस द्वारा घरों पर दी गई दबिश का भी मुद्दा उठाया। किरोड़ी लाल मीणा ने प्रेस वार्ता में पीएम मोदी का एक वीडियो सुनाते हुए बुधवार को पुलिस की दबिश पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि पुलिस परिजनों को बिना बताए हिरासत में नहीं ले सकती। अलवर में सैलून की दुकान पर काम करने और पॉलिटेक्निक में डिप्लोमा कर रहे दो लड़कों को शुक्रवार छत्तीसगढ़ की बिलासपुर साइबर थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपी ने बिलासपुर के रिटायर्ड अधिकारी जय सिंह चंदेल को डिजिटल अरेस्ट कर चौपन लाख तीस हजार की ठगी की थी। बिलासपुर क्राइम ब्रांच के अधिकारी विजय चौधरी ने बताया, अलवर से दो लड़कों को गिरफ्तार किया गया है। इसमें निकुंज और लक्ष्य सैनी है। तीसरा आरोपी गौरव फरार है। भीलवाड़ा पुलिस लाइन में चौंतीस लाख की लागत से निर्मित शूटिंग रेंज का उद्घाटन जिला कलेक्टर नमित मेहता, एसपी धर्मेंद्र सिंह और विधायक अशोक कोठारी ने किया। 10 मीटर लंबे शूटिंग रेंज में 10 लेन बनाई गई है, जिसमें सुसज्जित इलेक्ट्रॉनिक स्कोरिंग सिस्टम व टारगेट रनर सिस्टम भी स्थापित किए गए हैं। इस दौरान कलेक्टर ने खिलाड़ियों का हौसला भी बढ़ाया। जिला कलेक्टर मेहता ने एसपी धर्मेंद्र सिंह को बधाई देते हुए कहा कि इन्होंने यहाँ पर बहुत ही शानदार शूटिंग रेंज का निर्माण किया है। इसमें पुलिसकर्मियों को काफी ज्यादा फायदा मिलेगा। इस शूटिंग रेंज से अन्य जिलों के एसपी को भी प्रेरणा मिलेगी।
पूर्व नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने अपने चूरू आवास पर आयोजित बैठक में 17 दिसंबर को प्रदेश भाजपा सरकार की प्रथम वर्षगांठ के उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जयपुर आगमन को लेकर विचार विमर्श किया। बैठक में पूर्व नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने कहा कि पार्टी कार्यकर्ताओं का सौभाग्य है कि 17 दिसंबर को विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जयपुर के सांगानेर में दतिया में आ रहे हैं, जिसको लेकर उत्साहित प्रदेश के कार्यकर्ता विभिन्न क्षेत्रों से हजारों की संख्या में जयपुर पहुंचेंगे। उन्होंने बताया कि चूरू जिले में पंद्रह हजार से अधिक कार्यकर्ताओं के जयपुर जाने का लक्ष्य रखा है। प्रत्येक पंचायत ने बस एक बात निर्धारित की गई है। राठौड़ ने कहा कि प्रदेश की भजनलाल सरकार की पिछले एक वर्ष में जो ऐतिहासिक कार्य किए हैं, उससे प्रदेश आज विकसित राज्य बनने की ओर अग्रसर है। बांसवाड़ा के सीएमएचओ ऑफिस में एंटी करप्शन ब्यूरो ने बड़ी कार्रवाई की है। टीम ने पीसीपी एनडीटी सेल प्रभारी हरिकांत शर्मा को दस हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। सूत्रों के अनुसार लैब के लाइसेंस रिन्यूअल के लिए ये रिश्वत मांगी गई थी। इस संबंध में पीड़ित ने एसीबी से शिकायत की थी। एसीबी के सत्यापन में रुपए लेना साबित हुआ। इसके बाद टीम ने शुक्रवार सुबह छापेमारी की गई। हालांकि बताया जा रहा है कि आरोपी को रंगे हाथों गिरफ्तार नहीं किया गया है, क्योंकि शिकायतकर्ता टेबल पर रुपए से भरा लिफाफा रखकर चला गया था। इसके बाद तुरंत ही एसीबी की टीम पहुंची थी। योग गुरु बाबा रामदेव शुक्रवार को एक दिवसीय सीकर संभाग के दौरे पर रहे। सीकर की तारपुरा हवाई पट्टी बाबा रामदेव का सांसद सुमेधानंद सरस्वती, संतों व भाजपा कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। रामदेव तारापुरा हवाई अड्डी से सड़क मार्ग से मुकुंदगढ़ में स्थित कुंभनाथ की बगीची पहुंचे, जहां अगवानी करते हुए अघोरी शैलेंद्रनाथ महाराज ने योग गुरु रामदेव का स्वागत किया। इस दौरान बाबा रामदेव ने संबोधित करते हुए कहा, राजस्थान में आज तीन जगह कार्यक्रम है। उन्हें कुंभनाथ की पवित्र बगीची में आकर ऊर्जा मिली है। यह बगीची गौ सेवा की जगह है, जहां जाकर बहुत अच्छा लगता है। रामदेव ने कहा, महाराज शैलेंद्रनाथ जी से मिलकर उनके आदेशों की पालना करेंगे। झुंझुनू जिले के जो व्यक्ति सरकारी कर्मचारी है, आयकर दाता है, जिनके पास चार पहिया वाहन है, ऐसे सभी सक्षम परिवार को राशन की दुकानों पर फ्री का राशन लेना बंद करना होगा। इसके लिए गिव अप अभियान में फार्म भरकर देना होगा। जिन्होंने यह फार्म भरकर नहीं दिया और किसी ने शिकायत कर दी तो ऐसे लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले विभाग के मंत्री सुमित गोदारा के निर्देशानुसार राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत चयनित सक्षम व्यक्तियों की ओर से स्वेच्छा से नाम पृथक करवाने के लिए गिव अप अभियान इकतीस जनवरी 2025 तक चलाया जा रहा है। नागौर के सरकारी एग्रीकल्चर कॉलेज में तीन दिवसीय इंटर कॉलेज स्पोर्ट्स टूर्नामेंट शुरू होने जा रहे हैं। टूर्नामेंट में जोधपुर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अधीनस्थ सभी कॉलेजों के स्टूडेंट्स हिस्सा लेंगे। आयोजन की अध्यक्षता कुलपति डॉक्टर अरुण कुमार करेंगे।
टूर्नामेंट कृषि महाविद्यालय नागौर में 9 से 11 दिसंबर तक चलेंगे। टूर्नामेंट संयोजक नागौर कॉलेज के डीन डॉक्टर जीवाराम वर्मा ने बताया कि कॉलेज में होने वाली तीन दिवसीय खेलकूद प्रतियोगिता में विश्वविद्यालय के कृषि महाविद्यालय जोधपुर, कृषि महाविद्यालय बायतू, कृषि महाविद्यालय सुमेरपुर, डेयरी एवं खाद्य प्रौद्योगिकी महाविद्यालय जोधपुर, कृषि अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी महाविद्यालय जोधपुर, कृषि महाविद्यालय नागौर के 300 खिलाड़ी भाग लेंगे। बाड़मेर राजस्थान में भजनलाल सरकार का एक साल का कार्यकाल पूरा हो गया है। बाड़मेर जिले में सरकार के इस एक साल में कोई बड़ा विकास कार्य तो नहीं हुआ, लेकिन जो रूटीन के कामकाज हुए हैं उसी को लेकर नेताओं में क्रेडिट लेने की होड़ मची हुई है। बीजेपी के हारे प्रत्याशी दावे कर रहे हैं कि उनकी विधानसभा में सिर्फ उनकी ही अनुशंसा पर कामकाज हो रहा है, तो दूसरी तरफ निर्दलीय विधायक के समर्थक भी लगातार अलग अलग दावे कर रहे हैं। अब बीजेपी के चौहटन विधायक आदूराम मेघवाल ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि राजस्थान में विकास और घोषणाएं हर विधानसभा में हुई है। क्रेडिट तो क्षेत्र के अंदर काम करेंगे तो वो तो लेंगे ही, काम करवाएंगे तो लेंगे, इसमें कोई नई बात नहीं है। फिलहाल बड़ी खबरों में इतना ही। ताजा खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।